नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोशन और आप देख रहे हैं Nikhileshamvlog। आज के इस व्लॉग में हम आपको TU-142 aircraft museum की सैर कराने वाले हैं। यह म्यूजियम स्थित है vishakhapatnam के RK बीच में, जो कि INS Kursura submarine museum के जस्ट सामने ही स्थित है। जैसे ही आप यहाँ प्रवेश करेंगे आपको vishakhapatnam में घूमने लायक जगहों की यहाँ मैप दिख जाएगा और इस जहाज के बारे में भी यहाँ बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको मिलेगी। वीडियो में बने रहें और वीडियो को लास्ट तक पूरी देखें, क्योंकि आगे हम आपको इस विमान की रेयर फुटेज भी दिखाने वाले हैं और इसके असली आवाज भी सुनाएंगे। इस म्यूजियम में इस विमान की संपूर्ण गाथा मौजूद है। और ये रहा विमान का कॉकपिट का मॉडल, पायलट का केबिन जिसे कॉकपिट कहा जाता है। ये रहा ब्लैक बॉक्स, जो कि काले नहीं ऑरेंज कलर का होता है। यहाँ आपको पायलट से लेकर क्रू मेंबर की सारी वर्दी देखने को मिल जाती है। उसके बाद आपको यहाँ मौजूद AIRCARFT में उसके महत्वपूर्ण साजो सामान देखने को मिलते हैं। ये रही AIRCARFT की मिसाइलें और ये टर्बो जनरेटर। ये मिसाइलें बहुत ही घातक हैं, एक बार फायर करने पर विनाश ही करती हैं। ये विमान का प्रोपेलर है, साधारण शब्दों में कहा जाए तो उसका पंखा, ये उसका बाकी का हिस्सा। ये विमान का इंजन है जो काफ़ी विशालकाय है।
और शक्तिशाली भी। इसके बाद हमको फर्स्ट एड किट देखने को मिलता है जो सर्वाइव में बहुत काम आता है। इसके बाद हमको पहिए देखने को मिलते हैं और इसके बाद आपको वायुयान का होलोग्राफी के माध्यम से पूरी जानकारी दी जाती है। ये वायुयान वायु से थल में, नभ में और जल में बमबारी करने में पूर्णतः सक्षम था। ये बहुत सारे मेडल्स, ये उन कैप्टन और क्रू मेंबर की तस्वीरें हैं। ये अपने समय का सबसे महंगा, सबसे बड़ा, सबसे वजनदार, सबसे आधुनिक और हथियारों से लैस वायु विमान रहा है। सीढ़ियों से चढ़ने के बाद कुछ यूं नजर आता है TU-142, इतना बेहद विशाल और शानदार, उतना ही खतरनाक। जैसे ही आप अंदर घुसते हैं आपको कार्बन टैंक दिखाई देता है, ऑक्सीजन गैसों के सिलेंडर दिखाई देते हैं और विमान के चारों ओर आपको बहुत लंबी लंबी केबलों का जाल दिखाई देगा। इस विमान में 10 से 12 क्रू मेंबर होते थे, जिसमें से 2 गनर, 2 पायलट, बाकी स्टाफ रहता था। ये विमान अपने साथ बहुत सारी मिसाइलें ले जाने में सक्षम है। इस विमान को म्यूजियम में तब्दील करने के लिए गवर्नमेंट ने लगभग 1 करोड़ की राशि इसमें लगाई है। ये रही मिसाइलें। हर माह यहाँ कम से कम 3 लाख सैलानी इसको देखने आते हैं।
यहाँ से सैन्य टुकड़ियों को संदेश भेजा जाता था, सैन्य टुकड़ियों से संदेश रिसीव किया जाता था जो कि गुप्त कोड की भांति कोड वर्ड में होता था। यहाँ मौजूद क्रू मेंबर का सबका काम बटा हुआ था, सबका अपना अलग अलग कार्य था। कुछ अपने रेडार पर आसपास के विमानों को देखा करते थे और इंजन की ओर जैसे आप देखेंगे सामने केबिन में जो बीच वाली सीट है उसमें गनर बैठ के निशाना साधा करता था, दो पायलट बैठते थे और दो क्रू मेंबर भी सामने ही बैठा करते थे। इस विमान ने बहुत सारे सीक्रेट मिशन को पूर्ण किया है, हमें युद्ध में विजय दिलाई है और इसका अपना शानदार जीवन काल रहा है। बाहर से ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। ये जो सामने बूम देख रहे हैं आप, इसी से ईंधन भरा जाता था हवा में। वीडियो में बने रहेंगे तो आपको आगे वो दिखाया देखने को मिल जाएगा और इसकी असली आवाज़ सुनने को मिलेगी। पीछे के हिस्से में गनर के बैठने के लिए जगह है। एक गनर आगे बैठता था और एक गनर पीछे, ताकि वायुयान दोनों ओर से भारी मशीन गनों से जहाजों, तोपों और पानी में तैरती हुई कुछ पनडुब्बियों को भी अपना निशाना बना सके, अपना बचाव कर सके और सामने आने पर उनका विनाश कर सके। इस म्यूजियम का टिकट 70 रुपये प्रति व्यक्ति है और बच्चों के लिए 40 रुपये मूल्य निर्धारित है। यह सुबह 10 बजे से रात 8 बजे तक खुला रहता है। इसकी खूबसूरती और विशालता आपको कायल कर देगी।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही शानदार वीडियो का लुत्फ उठाने के लिए यूं ही बने रहें Nikhileshamvlog के साथ। वंदे मातरम, जय सेवा, jai hind.